माननीय सुप्रीम कोर्ट में बीएड अभ्यर्थियों के प्राथमिक शिक्षक भर्ती एलिजिबिलिटी मैटर में जब फैसला सुरक्षित किया गया था, उस बात को अब लगभग डेढ़ महीने का समय व्यतीत हो चुका है। माननीय सुप्रीम कोर्ट में आखिर इतना विलंब क्यों हो रहा है फैसले को लेकर के, इसका रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ये सिर्फ एक राज्य या फिर एक भर्ती से जुड़ा हुआ मामला नहीं है। हालांकि ये मामला निश्चित तौर पर राजस्थान से उठा था। माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले को चैलेंज करते हुए ही बीएड अभ्यर्थी माननीय सुप्रीम कोर्ट गए थे। वहां की रीट 2021 की रिजल्ट घोषित ना होने के कंडीशन में और एनसीटी के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को रद्द करने के बाद से माननीय जोधपुर हाईकोर्ट के फैसले के विरोध में वहां पर अब चूंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सभी राज्यों के जो इंडिविजुअल्स थे उनको भी अपना पक्ष रखने के लिए बोला था और सभी इंडिविजुअल गवर्नमेंट्स को भी अपना पक्ष रखने के लिए बोला था, सभी राज्यों को भी पक्ष रखने के लिए बोला था। इसीलिए आपने देखा था कि वहां पर माननीय सुप्रीम कोर्ट में अंतिम सुनवाई तक पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार से संबंधित वकील भी उपस्थित थे अपना अपना पक्ष रखने के संदर्भ में। तो अब ये मामला सिर्फ राजस्थान का नहीं है बल्कि पूरे देश भर का है और देश भर में जहां जहां वैकेंसीज हो रही हैं या फिर हो चुकी हैं, क्योंकि भले ही राजस्थान से ये मामला उठा था लेकिन लगातार आप लोग देख रहे होंगे कि उत्तर प्रदेश के राम शरण मौर्य वाला केस जो कि सीधे तौर पर उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों की भर्ती से जुड़ा हुआ मामला था, उसको भी लगातार उस पर चर्चा हो रही थी। यानी कि सीधे तौर पर जो भर्तियां कंप्लीट हो चुकी हैं उन पर भी एक तरीके से इस डिसीजन का प्रभाव पड़ सकता है। इसी के लिए कोई एक जनरल कॉमन जो डिसीजन आएगा निश्चित तौर पर वो सभी पर लागू नहीं किया जा सकता, क्योंकि जो भर्तियां कंप्लीट हो चुकी हैं अब उनमें कैसे वो लागू किया जाएगा। तो यहाँ पर सब कुछ डिफ्रेंशिएट करना होगा राज्य वाइज, अलग-अलग कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। जहाँ पर जैसे कि बिहार राज्य हो गया, वहाँ पर भी बीएड अभ्यर्थी अभी वर्किंग में हैं, जो पिछली भर्ती हुई थी। उत्तर प्रदेश की बात करें तो इसमें दो से सवा दो साल लगभग हो गया अभ्यर्थियों को नौकरी करते हुए, तो इनको निकाल पाना एक तरीके से नामुमकिन कार्य है, इनको इनके ऊपर कोई भी खतरा नहीं है। तो कोई भी एक ऐसा डिसीजन आएगा जो कि सबके लिए समायोजित करने वाला हो। समायोजित करने का मतलब कि जो पहले की भर्तियां हो चुकी हैं उनको कोई प्रभाव ना पड़े और आगे जो कुछ भी डिसीजन देना होगा निश्चित तौर पर वो सभी पर्टिकुलर किसी एक राज्य के लिए लागू ना करते हुए एक जनरल आइडिया आ सकता है, जनरल कॉमन डिसीजन आ सकता है, ठीक है। और चूंकि ये मामला सीधे तौर पर रीट से जुड़ा हुआ है, क्योंकि रीट 2021 में बीएड अभ्यर्थियों के रिजल्ट की घोषणा नहीं की गई थी और 2022 में इनको आवेदन करने तक का मौका नहीं मिला था बीएड अभ्यर्थियों को, तो निश्चित तौर पर उनके लिए भी डिसीजन आएगा। और अन्य राज्य के, क्योंकि उत्तर प्रदेश और बिहार का जिक्र करते हुए जब वकील के द्वारा ये बोला गया कि हमारे यहाँ पर्याप्त संख्या है, तो वहां पर उत्तर प्रदेश और बिहार में किस प्रकार से माननीय सुप्रीम कोर्ट डिफाइन करेगी इन सभी चीज़ों को लेकर के, पश्चिम बंगाल के जो वकील ने अपना डेटा प्रस्तुत किया वहां के परिप्रेक्ष्य में किस प्रकार से डिफाइन किया जाएगा, तो चीज़ें थोड़ा स्पेसिफिक भी होंगी, उत्तर प्रदेश के भी संदर्भ में होंगी, बिहार के भी संदर्भ में होंगी, पश्चिम बंगाल के भी संदर्भ में होंगी और अन्य राज्य जैसे कि उत्तराखंड की बात कर लें तो वहां पर भी आप देखेंगे उत्तराखंड की बात कर लीजिए, मध्य प्रदेश की बात कर लीजिए, यहाँ पर भी सभी वैकेंसीज लगातार चल रही हैं और वो सब भी जो भी वैकेंसीज है वो सब माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन है। यहाँ तक कि आप केंद्र स्तर की केंद्रीय जो केवीएस की भर्ती है, केंद्रीय विद्यालय संगठन की जो भर्ती है वो भी माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अधीन है। इनके तो सीधे तौर पर जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें भी मेंशन किया गया है। तो कोई एक ऐसा डिसीजन जो सब पर जनरल तौर पर लागू हो, उसको डिजाइन करने में, उसको तैयार करने में काफ़ी लंबा वक्त लगेगा, क्योंकि जितने भी रेफरेंसेस दिए गए हैं, चाहे बीएड के पक्ष की तरफ से या फिर डीएलएड की तरफ से या फिर अन्य राज्यों के वकीलों की तरफ से, उन सभी रेफरेंसेज का डिटेल में अध्ययन करना पड़ता है, क्योंकि एक बार जो डिसीजन माननीय सुप्रीम कोर्ट देगा, निश्चित तौर पर वो आने वाली चीज़ों के लिए एक तरीके से पत्थर की लकीर बन जाती है और उसी के आधार पर फैसले दिए जाते हैं। क्योंकि इससे रिलेटेड इस प्रकार का जो भी फैसला हुआ होगा किसी भी राज्य में, चाहे आप उत्तर प्रदेश के रामशरण मौर्य वाला केस ले लीजिए, तो ये सभी चीज़ों को कंसीडर करते हुए ही फैसला जनरल आइडिया के तौर पर दिया जाएगा। इसमें सभी राज्यों को के कंडीशन और सभी भर्तियों के कंडीशन को ध्यान में रखते हुए उन सबको डिटेल में अध्ययन करने के बाद ही फैसला आएगा। इसलिए इतना टाइम लग रहा है, क्योंकि एक केवल रीट से संबंधित अब ये मामला नहीं रह गया, पूरे राज्यों की सभी भर्तियों से जुड़ा हुआ मामला बन गया और पूरे देश भर का एक ज्वलंत मुद्दा बन चुका है। तो ये अभी टाइम लगेगा, कितना टाइम लगेगा? हालांकि एक जनरल आइडिया देखा जाए तो 90 दिन के अंदर माननीय सुप्रीम कोर्ट ये देखा गया कि जनरली जो ऑर्डर होता है वो पास कर दिया जाता है, लेकिन ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं है। अधिकतम जो केस देखा जाता है वो 180 दिन, 180 दिन यानी 6 महीने, 6 महीने में अपना जो ऑर्डर होता है वो माननीय सुप्रीम कोर्ट डिलीवर कर देती है। तो अभी आपको इंतजार करने के अलावा कोई भी ऑप्शन नहीं है। हालांकि एक इसका रास्ता ये जरूर हो सकता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक एप्लीकेशन दिया जा सकता है कि चूंकि भर्तियां कई पेंडिंग हैं डिसीजन की वजह से, इसलिए डिसीजन जल्दी देने के संदर्भ में एक आग्रह के लिए एक एप्लीकेशन होता है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, लेकिन उसका भी एक लीगल प्रोसीजर है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें होने में अभी टाइम लगेंगी कि कब कब डिसीजन आएगा ये कोई नहीं जानता, कोई नहीं बता सकता, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट को कई पॉइंट्स पर चीज़ें कंसीडर करते हुए ही ऑर्डर देना है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।